नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा AQUAMATION के बारे में। ये AQUAMATION एग्जैक्टली क्या होता है, क्या ये cremation है, क्या ये वाटर burial है, क्या ये green cremation है, इन्हीं सभी पॉइंट्स को आज हम डिस्कस करेंगे। एग्जैक्ट केमिकल प्रोसेस क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा और क्यों इसे cremation यानी कि शरीर को जलाना, दाह संस्कार करना या फिर burial यानी कि दफनाना, इन दोनों के ऑल्टरनेटिव के रूप में बताया जा रहा है। इसके फायदे क्या है, नुकसान क्या है, ये सभी पॉइंट्स मैं आपको आज इस lecture में बताने वाला हूं। कुछ ही दिन पहले दक्षिण अफ्रीका में नस्ल भेद के खिलाफ लंबी लड़ाई लड़ने वाले DesmondTutu को इसी तरीके से एक्वामेट किया गया है और ये AQUAMATION प्रोसेस इसके बाद से काफी चर्चा में है। आइए सबसे पहले मैं आपको दक्षिण अफ्रीका के DesmondTutu का जीवन परिचय दे देता हूं। तो DesmondTutu टेक्निकली केवल एक रिलीजियस लीडर थे। He was the archbishop, he was a leader of the church in South Africa, लेकिन केवल एक ही पद से या इस एक रोल से उनके जीवन को बिल्कुल डिफाइन नहीं किया जा सकता। He was much more than a religious leader. तो इन्होंने देश में नस्ल भेद के खिलाफ बहुत लंबी लड़ाई लड़ी, नस्ल भेद के खिलाफ आवाज उठाई, ऑफकोर्स नॉन वायलेंस वाले तरीके से। और अफ्रीका की, साउथ अफ्रीका के अंदर जो अपार्थाइड खत्म हुआ था 94 में, उसमें इनका भी रोल था और उसके बाद देश को एक करने में इनका बहुत बड़ा रोल था। तो ये वहां पर एक रिकंसिलिएशन कमीशन बना था, उसके सदस्य रहे थे। इन्होंने लोगों को ये कहा कि अब जब व्हाइट और ब्लैक रेस को एक साथ रहना है इस देश में तो मिलजुल कर रहना होगा। शांति का संदेश इन्होंने बहुत लंबे समय तक दिया और ये इनका जो काम था नस्ल भेद के खिलाफ लड़ना और ह्यूमन राइट्स के लिए लड़ना, इसके लिए इन्हें दुनिया भर में जाना जाता है। इनफैक्ट इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था 1984 में और उसके बाद भारत ने भी इनका सम्मान किया था 2005 में गांधी शांति पुरस्कार देकर। तो गांधी पीस प्राइज इन्हें 2005 में यहां पर अवार्ड किया जा रहा है हमारे राष्ट्रपति, उस समय के राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा। यहां पर आप देख सकते हैं। तो DesmondTutu का ये बेसिक जीवन परिचय है। तो जैसा मैंने आपको बताया ये थे religious leader, so he was the bishop of Johannesburg 1985 और 86 में, और फिर केप टाउन के आर्च बिशप। तो archbishop is one of the senior most leadership position in the Christian church. दक्षिण अफ्रीका के चर्च में भी इतनी सीनियर पोजीशन पर आने वाले ये पहले ब्लैक अफ्रीकन व्यक्ति थे। अब आगे बढ़े, AQUAMATION के बारे में चर्चा करें उससे पहले Pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर मेरे लेक्चर्स की अपडेट्स और पीडीएफ चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। Pathfinder के सभी लेक्चर्स और पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। Unacademy ऐप पर आप मुझे फॉलो जरूर करें ताकि आपको वहां होने वाली मेरी स्पेशल क्लासेस जिसमें मैं करंट अफेयर्स के एमसीक्यूज को डिस्कस करता हूं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। दुनिया के लगभग सभी धर्मों में शरीर को मरने के बाद अलग-अलग तरीके से कुछ रीति रिवाजों के साथ, कुछ रस्मों के साथ डिस्पोज ऑफ किया जाता है। I can not think of a better word than dispose of right now, so I am sorry if I am hurting anyone's feeling. तो देखिए, क्रिश्चियन और इस्लाम रिलीजन में शरीर को दफनाया जाता है, तो जमीन में एक गड्ढा खोदकर और इस तरीके से एक कॉफिन में रखकर, लकड़ी के कॉफिन में रखकर अंदर दफना दिया जाता है, पैक कर दिया जाता है जमीन के नीचे। तो धीरे धीरे जो नेचुरल प्रोसेस है उसी से शरीर डीकम्पोज होता है over a period of many years. एक दूसरा तरीका जो कई अन्य धर्मों में फॉलो किया जाता है वो है cremation का। अब आप cremation को सोचते होंगे कि केवल शरीर को जलाना cremation कहते हैं, जी नहीं। cremation अगर उसकी एग्जैक्ट डेफिनेशन मैं आपको बताऊं तो वो होता है एक ऐसा प्रोसेस जिसमें मैकेनिकल, थर्मल या अन्य तरीकों से शरीर को बिल्कुल हड्डियों तक लाया जाता है। तो बाकी सब कुछ मिट जाएगा, शरीर में केवल हड्डियां बचेगी। और ये प्रोसेस करने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं। तो कहीं पर हीट के माध्यम से यानी कि जलाकर शरीर को क्रिमेट किया जाता है, और कुछ तरीके हैं जिनमें केमिकली उसे डिसॉल्व किया जाता है। तो केमिकल डिसोल्यूशन भी टेक्निकली cremation के अंदर ही आ जाएगा। तो आमतौर पर हिंदू, सिख, जैन, इन सभी धर्मों में आप देखेंगे कि cremation होता है, और भी दुनिया के कई अन्य लोकल कल्चर्स हैं जहां पर cremation होता है। हिंदू धर्म में इस प्रोसेस को अंतिम संस्कार कहा जाता है, शरीर को जलाने को। तो देखिए बहुत सारे संस्कार होते हैं किसी व्यक्ति के जीवन में, right from the time of conception to birth till the time he और she dies. तो ये अंतिम जीवन का संस्कार हो जाता है हिंदू धर्म के अनुसार। तो यहाँ जब शरीर को जलाया जाता है तो उसके बाद केवल हड्डियां बचती है, और cremation के कुछ प्रोसेसेस में जैसे आप देखेंगे AQUAMATION के अंदर भी हड्डियों को भी और आगे फ्रेगमेंट करके छोटा किया जा सकता है। आइए अब AQUAMATION के बारे में बात करते हैं। तो AQUAMATION एक प्रकार का alkaline hydrolysis प्रोसेस है। ये दो शब्दों से बना है, एक्वा यानी कि पानी और मेशन cremation से लिया गया है। तो एक्वा प्लस मेशन यानी कि ये एक तरह का cremation प्रोसेस है, लेकिन इसमें पानी का इस्तेमाल हो रहा है। तो इसे कई बार आप जल समाधि के रूप में भी लिखा हुआ देखेंगे, कुछ हिंदी मीडिया में मैंने देखा था जल समाधि लिखा हुआ था, टेक्निकली ये समाधि नहीं है, ठीक है। तो ये एक प्रकार की प्रक्रिया है जिसमें शरीर को क्रिमेट किया जा रहा है, शरीर को डिसॉल्व किया जा रहा है पानी के माध्यम से, लेकिन ये सिंपल पानी नहीं है, this is alkaline water. इस प्रोसेस में शरीर को एक मेटल ट्यूब में या चेंबर में रखा जाता है और यहां पर एक लिक्विड जो कि अल्कलाइन लिक्विड है उसको शरीर के ऊपर डाला जाएगा। The body will be completely immersed in this fluid, पूरी तरह से शरीर इसके अंदर आ जाएगा और फिर 150 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर यहां पर इस चेंबर को रखा जाता है और इस सर्क्यू इस वाटर को या फिर इस सॉल्यूशन को धीरे धीरे सर्कुलेट किया जाता है। इसे एल्कलाई बनाने के लिए यानी कि अम्लीय बनाने के लिए पोटेशियम हाइड्रोक्साइड या फिर सोडियम हाइड्रोक्साइड जैसे केमिकल्स का इस्तेमाल होता है। तो ये एक प्रकार का केमिकल डिसोल्यूशन प्रोसेस है। अब इस प्रोसेस के कई अलग अलग नाम हैं जो मीडिया ने इस्तेमाल किए हैं, flameless cremation, water cremation, green cremation और chemical cremation. तो ये प्रोसेस थोड़ा सा एनवायरमेंटल फ्रेंडली है और इसीलिए ये ज्यादा अभी न्यूज में भी था। इस प्रोसेस को करने के लिए कुछ इस प्रकार की एक ट्यूब होती है। इस ट्यूब के इस लिड को ओपन कर जा, करा जाता है, बॉडी को इसमें प्लेस करके और फिर इसे अंदर ले जाते हैं और इसके अंदर वो लिक्विड को चलाया जाता है। तो ये पूरा चेंबर लिक्विड से भर जाएगा और धीरे धीरे उस लिक्विड को घुमाया जाएगा, यहाँ से उसको बाहर निकाल दिया जाएगा। तो ये कुछ घंटे का प्रोसेस होता है। एग्जैक्ट प्रोसेस क्या है, बॉडी 95% वाटर और उसमें 5% एल्कलाइन केमिकल्स, तो या तो KOH या फिर NaOH, तो सोडियम या फिर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का इस्तेमाल होता है। केमिकल प्रोसेस क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, हाइड्रोलाइसिस। तो हाइड्रोलाइसिस यहां पर होता है। हाइड्रोलाइसिस क्या होता है, तो शरीर के अंदर जितने भी बेसिक हमारे स्ट्रक्चर्स हैं उन सभी के बीच में जो केमिकल बॉन्ड्स हैं उनको तोड़ दिया जाता है इस प्रोसेस के माध्यम से। अब ये प्रोसेस नेचुरली जब शरीर को दफनाया जाता है तब कई सालों में, कुछ दशकों में पूरा होता है, लेकिन यहां पर केमिकल्स के माध्यम से इस प्रोसेस को काफी स्पीड अप किया जा रहा है। तो इसीलिए आप देखेंगे कि यहां पर जो ब्रेकडाउन प्रोसेस है ये एक प्रकार का केमिकल प्रोसेस है और इसको तेज करने के लिए दो चीजों का इस्तेमाल हो रहा है, एक तो हीट का और केमिकल का। तो 150 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर और दूसरा जो केमिकल्स हैं वो इसको प्रोसेस को फास्ट कर देते हैं। इस प्रोसेस के खत्म होने पर एक नॉर्मल सा वाटर जैसा फ्लूइड आपको देखने को मिलेगा। इसे कहीं पर भी डिस्चार्ज किया जा सकता है नॉर्मल तरीकों से, कोई स्पेशल कार्रवाई इसमें करने की आवश्यकता नहीं है। कुछ बोन के फ्रैगमेंट्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे और इनको भी अगर आगे चाहें तो और ज़्यादा छोटे पीसेस में कन्वर्ट किया जा सकता है, उसके लिए एक अवन की आवश्यकता होती है। तो यहाँ बोन फ्रेगमेंट्स और न्यूट्रल फ्लूइड देखने को मिलेगा, एफ्लुएंट इसे कहते हैं। तो ये पूरा प्रोसीजर डिकम्पोजिशन का alkaline hydrolysis के माध्यम से होता है, ये आपको याद रखना है। और इस एफ्लुएंट को आसानी से कहीं पर भी डिस्चार्ज कर सकते हैं क्योंकि इसमें केवल सॉल्ट, शुगर, अमीनो एसिड और पेप्टाइड्स होते हैं। कोई टिश्यू या डीएनए यहाँ पर मौजूद नहीं होता है। जो cremation के बाद आपको रिमेन्स देखने को मिलते हैं जिसमें मेनली हड्डी या उसके फ्रेगमेंट्स होते हैं, वो कुछ ऐसा होता है जिसे हम कहते हैं कि राख है या फिर अस्थियां हैं। दूसरी ओर AQUAMATION में अगर हड्डियों को और बारीक कर दिया जाए तो उसके बाद कुछ ऐसा पीछे देखने को मिलता है। ये प्रोसेस बहुत पुराना है, वैसे तो 1888 में इसको इन्वेंट कर दिया गया था, लेकिन इसका प्रैक्टिकल इस्तेमाल या प्रैक्टिकल यूजेज अभी पिछले 20-30 सालों में ही स्टार्ट हुआ है। पहले इसको केवल पेट और एनिमल इंडस्ट्री वाले लोग यूज करते थे, पेट्स को क्रिमेट करने के लिए यूज किया जाता था, लेकिन 1990s से इसका इस्तेमाल इंसानों के लिए भी किया जाने लगा है। तो यूएस में कई कंपनीज हैं, कई यूनिवर्सिटीज हैं जो इस प्रोसेस को अब प्रैक्टिकली यूज कर रही हैं और अमेरिका के लगभग 20 राज्यों में ये प्रोसेस लीगल है। तो उसके लिए अभी महंगा है लेकिन लीगल है, तो कई लोग इसे यूज करते भी हैं वहां पर। और अब तो कई कंपनीज भी आ चुकी हैं जो ये पूरा प्रक्रिया आपके लिए करके दे देंगी। दुनिया के कई देशों में ये प्रोसेस लीगल है, तो US, Canada, UK, Australia, Mexico, Netherlands और इनफैक्ट साउथ अफ्रीका में भी लीगल है। हालांकि इसको लेकर थोड़ी सी मुझे विरोधाभासी जानकारी मिली, कुछ न्यूज़ रिपोर्ट्स में लिखा हुआ था कि लीगल है, कुछ में लिखा हुआ था कि इलीगल है, लेकिन I am assuming कि लीगल होगा, वरना DesmondTutu जैसे हाई प्रोफाइल व्यक्ति का AQUAMATION हो और सरकार उस पर कुछ आपत्ति ना उठाए तो ऐसा हो नहीं सकता। तो डेफिनेटली साउथ अफ्रीका में भी ये लीगल होगा। ऑलराइट, अब इसके एडवांटेजेस क्या हैं? देखिए, कुछ फर्म्स जो ये काम कर रही हैं उनका ऐसा मानना है कि इसमें 5 गुना कम एनर्जी चाहिए। तो देखिए, नॉर्मली बॉडी को क्रिमेट करने के लिए जो आग चाहिए होती है उससे 5 गुना कम एनर्जी में ये वाला प्रोसेस हो जाता है। और जो ग्रीन हाउस गैस का एमिशंस है वो भी 35% कम हो जाता है cremation के मुकाबले। एनर्जी थोड़ी तो यहाँ पर भी चाहिए क्योंकि 150 डिग्री टेम्परेचर मेंटेन करना जरूरी है, तो कुछ तो यहाँ पर भी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, लेकिन उतनी नहीं है जितनी एक इलेक्ट्रिक क्रिमेश, इलेक्ट्रिक cremation में या फिर लकड़ी का इस्तेमाल करते हुए cremation में चाहिए। फिर ये थोड़ा सा ग्रीनर ऑल्टरनेटिव बताया जाता है दो कारणों से। पहला, इसमें कहीं पर भी लकड़ी की आवश्यकता नहीं है और एनर्जी भी कम इस्तेमाल हो रही है, और दूसरा, शहरों में खास करके अर्बन एरियाज में burial स्पेस की कमी है, तो अब ज़मीन ही नहीं बच रही है कई शहरों में जहां पर दफनाया जाए लोगों को, तो इसीलिए ये Green Alternative के रूप में AQUAMATION टेक्नोलॉजी सामने आई है। तो इसी के साथ ये lecture हम समाप्त करते हैं। इसका पीडीएफ आप यहाँ टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy पर आप यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं मेरे साथ या अन्य एजुकेटर्स के साथ भी। हम सभी यहाँ पर लाइव पढ़ाते हैं। यहाँ पर प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शंस हैं। जो भी सब्सक्रिप्शन आप लें उस पर आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा अगर महिपाल कोड का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शनल के सब्सक्रिप्शंस भी यहाँ अवेलेबल हैं यूपीएससी एग्जाम के लिए, और कॉम्बो सब्सक्रिप्शन जिसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों की तैयारी आपकी करवाई जाएगी। टेस्ट्स हैं, मेन्स की टेस्ट सीरीज है और मटीरियल है, ये सब कुछ आपको मिलेगा ओनली फॉर 71,000 नो। यहाँ पर भी कोड लगा दोगे तो ये 63,000 समथिंग रुपीज में आपको अवेलेबल हो जाएगा। और जितने भी हमारे कोर्सेज हैं वो ईएमआई ऑप्शन पर अवेलेबल हैं, so you can avail that. इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जो पहला लिंक है उस पर क्लिक करो, सारी जानकारी मिल जाएगी। 12 जनवरी से ये नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। मेरा पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री का कोर्स ऑनगोइंग है, इसको जरूर ज्वाइन करो अगर प्लस सब्सक्राइबर हो तो। कॉम्बैट आ रहा है रविवार को नौ, रविवार को 11 बजे, 9 तारीख है। इसमें हिस्सा लेकर आप स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। कहीं पर भी एनरोलमेंट के लिए कोड मांगा जाए, you can use this code. हमारी दो फ्री टेस्ट सीरीज है, इनका भी फायदा उठाइए। Thank you very much, have a great day.